जय हिंद एवरीवन, मैं समीर चौधरी UPSC हिंदी पे आप सभी का स्वागत करता हूँ। तो आज हम लोग अपना Current Affair Series जो है उसको वापस कंटिन्यू करेंगे। तो ऑलरेडी जो है सितंबर और अक्टूबर मंथ का Current Affair कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। तो अब हम लोग नवंबर मंथ का शुभारंभ करेंगे आज के दिन से। तो नवंबर मंथ में सबसे पहले हम लोग Polity वाला जो सेक्शन है, Polity and Governance वाला, वो हम लोग कवर करेंगे। तो आज ज़्यादा कुछ नहीं है, Polity and Governance में छोटा टॉपिक ही है, तो आधे घंटे में ही कवर हो जाएगा। तो जो पहला न्यूज आया था वो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन कोटा को लेकर आया था। ये न्यूज बेसिकली उस समय न्यूज इसलिए आया था क्योंकि जब ईडब्ल्यूएस कैटेगरी 2019 में जब उनको एक प्रकार से आरक्षण मिला था, रिजर्वेशन मिला था 103rd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के तहत, ठीक है। तो ये सारे सारे जितने भी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट होते हैं ये सभी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। जैसे कि 101st कौन सा था, 102nd कौन सा था, 103rd मैं बता ही दे रहा हूँ। 101st जो था वो जीएसटी को लेके था, जब जीएसटी इंट्रोड्यूस किया गया 2017 में। 102 जो है वो national commission of backward classes जो थे उसको कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी का दर्जा दिया गया था, NCBC national commission for backward classes. और थ्री आर्टिकल 342 ए जो है वो इंट्रोड्यूस किया गया था। इसके अलावा 103 जो है यहाँ पे दिया हुआ है कि <clears throat> जो ईडब्ल्यूएस है उसको एक प्रकार से जो है इंक्लूड किया गया आरक्षण के लिए। और 104th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो कि मेरे ख्याल से अभी फिलहाल लास्ट का जो एक प्रकार से अमेंडमेंट हुआ है कॉन्स्टिट्यूशन का, वो जो डेडलाइन थी, जैसे आपका जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली होती है, जो विधानसभा होती है और लोकसभा होती है, उसमें जो एक प्रकार से सीट्स रिजर्व होते हैं S C S T category के, तो उनको एक प्रकार से जो है एक्सटेंड किया गया कुछ सालों के लिए, ठीक है। और जो एक प्रकार से एंग्लो इंडियन कम्युनिटी को जो मिलता था बेनिफिट, वो बेसिकली जो है हटा दिया गया कि भाई, <clears throat> तो ये बेसिकली 104th अमेंडमेंट था। तो ये सभी के सभी अमेंडमेंट आपको पता होना चाहिए, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो भी संविधान में संशोधन होते हैं, ठीक है। तो हम लोग फिलहाल आज लोग ईडब्ल्यूएस वाला जो टॉपिक है इस पे करेंगे। तो हुआ क्या कि जब भी ये अमेंडमेंट करके जो ईडब्ल्यूएस मतलब इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन है, मतलब एक तो जो एससी कैटेगरी है, एक एसटी कैटेगरी है, और एक जो है basically OBC other backward classes, तो उनको तो किसी ना किसी जैसे जॉब्स में और जो भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में आरक्षण का बेनिफिट मिलता था, क्योंकि जो भी संविधान में एक प्रकार से ग्राउंड दिया गया कि भाई वो बैकवर्ड हैं एजुकेशनली और एजुकेशनली और इकोनॉमिकली के प्रकार से बैकवर्ड हैं, उनको दिया जाना चाहिए। तो ठीक है, वो चल रहा था। लेकिन ये इसलिए इंट्रोड्यूस किया गया कि जो जनरल एक प्रकार से जो जनरल कम्युनिटी है, जनरल कम्युनिटी में भी काफ़ी संख्या में ऐसे लोग हैं जो एक प्रकार से इकोनॉमिकली वीक हैं, समझ रहे हैं ना, इकोनॉमिकली वो वीक हैं, भले उनको और किसी प्रकार की समस्या सोशली नहीं होती है, लेकिन हाँ इकोनॉमिक के बेसिस पे उनकी भी बेसिकली समस्या होती है, तो उनको भी एक प्रकार से आरक्षण देने का एक प्रावधान लाया गया। 10% सीट, मतलब 10% जो भी सीट होगी उन पे जो है, चाहे जॉब में हो चाहे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में हो, उनमें जो है उनको दी जाएगी आरक्षण, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है इंट्रोड्यूस किया गया। तो ये न्यूज में चूंकि 19 में ही हुआ था तो न्यूज में इसलिए आया क्योंकि ये कोर्ट में केस गया, कुछ लोगों ने पिटिशन डाला कि संविधान के एक प्रकार से खिलाफ है, संविधान के जो बेसिक स्ट्रक्चर होता है उसमें एक प्रकार से उसके खिलाफ है। ऐसा करके कुछ पिटीशन जो है वो कोर्ट के पास गया, समझ रहे हैं ना। तो ये आज़ादी के बाद जब से अपना देश आज़ाद हुआ है, ये आरक्षण वाला टॉपिक हमेशा हॉट टॉपिक रहता है और ये पॉलिटिकली चूंकि मोटिवेटेड भी होता है, ये काफ़ी पॉलिटिकल पार्टी जो होती हैं वो जो है हमेशा जो है ये टॉपिक्स उछालते रहती हैं कि भाई हम आएंगे तो उतना आरक्षण देंगे, चाहे ये आरक्षण हटने नहीं देंगे, समझ रहे हैं ना। इस तरह के टॉपिक्स हमेशा न्यूज में रहते हैं, जाट आरक्षण, ये आरक्षण, वो आरक्षण। तो बेसिकली जब से ये देश आज़ाद हुआ है तब से ये टॉपिक न्यूज में है, मतलब रहता ही है हमेशा, चाहे पॉलिटिकली हो चाहे और किसी तरीके से हो। तो अभी फिलहाल इसलिए आया कि ये कोर्ट में चला गया, सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में गया और सुप्रीम कोर्ट का पांच सीट का मतलब पांच जज जो थे उन्होंने अपना जजमेंट दिया एक प्रकार से, और ये कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच एक प्रकार से थी और इसमें थ्री इज टू टू का एक प्रकार से रेशियो आया, मतलब तीन जज जो दिए उनकी बात को जो है माना गया और दो जज जो है उसका एक प्रकार से विपरीत राय अपनी दिए, अपना अपोजिट व्यू दिए, ठीक है। तो ये तीन जज जिनका व्यू था उन, उनके हिसाब से कि भाई ये जो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी को एक प्रकार से आरक्षण दिया गया है, जो भी इनको रिजर्वेशन दिया गया है एजुकेशनल और उसमें जॉब्स में, तो टेन परसेंट जो भी दिया गया है सीट्स पे, तो वो कुछ गलत नहीं है, ऐसा इनका कहना है। तो मेजोरिटी का कहना है कि भाई कुछ गलत नहीं है, ठीक है। और ये कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिक स्ट्रक्चर को, कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिक स्ट्रक्चर को वायलेट नहीं करता है, ठीक है। बाकी दो जज थे, जो जज थे उनको बेसिकली जो है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी को आरक्षण मिलने से कोई समस्या नहीं थी। इनका ये मानना था, इनका बेसिकली ये मानना था कि जो दस परसेंट आप दे रहे हो, दस परसेंट आप दे रहे हो, इस दस परसेंट में आप S C, S T, O B C को भी इंक्लूड करो, समझ रहे हैं ना। इनका ये मानना था कि भाई जो दस परसेंट जो एक प्रकार से ईडब्ल्यूएस कैटेगरी को दिया जा रहा है <clears throat> जनरल कम्युनिटी को, वो जो है बेनिफिट एससी, एसटी और ओबीसी को भी जो है, मान लीजिए उस कैटेगरी में कोई आता है तो उसको भी वो बेनिफिट मिलना चाहिए, ऐसा इनका मानना है, ठीक है। लेकिन ये दस परसेंट जो है एक्सक्लूसिवली जो है जनरल कम्युनिटी को दिया जाता है, क्योंकि इनका जो है और किसी प्रकार की, से पहले जो भी रिजर्वेशन फिफ्टी परसेंट जो कैप लगा था, अगर आपको इंदिरा साहनी वाला जो है केस अगर आपको पता होगा कि इंदिरा साहनी का जो केस था, तो जो कि हर पॉलिटिकल पार्टी आती थी बोलते थे कि इतना परसेंट होगा, इन ओबीसी को इतना परसेंट मिलेगा, एससी एसटी को इतना, तो उन्होंने कैप लगाया इंदिरा साहनी ने कि भाई कुछ तो एक रूल रेगुलेशन होना चाहिए, कोई मजाक थोड़ी ना है कि, समझ रहे हैं ना, फिफ्टी परसेंट जो है उन्होंने कैप लगा दिया कि इससे ज़्यादा रिजर्वेशन नहीं दिया जा सकता है, क्योंकि एक प्रकार से मान लीजिए जॉब है वो सभी के लिए एक्सेसिबल हो, और भी समाज में लोग हैं, समझ रहे हैं ना, और कुछ एक टाइम लाइन भी तो हो कि कब तक रिजर्वेशन मिलेगा, क्योंकि सरकार की एक प्रकार से जिम्मेदारी है कि भाई वो भी जो है लोगों का एक प्रकार से विकास करे, चाहे उनके एजुकेशनल हो चाहे उनके जॉब के पर्पज से सरकार व्यवस्था करे। रिजर्वेशन तो एक प्रकार से जो है सुविधा दी गई है कि जब तक सरकार जो है ये नहीं कर पाती तब तक एक प्रकार से जो है आ, इनको एक प्रकार से अपना अधिकार मिले, समझ रहे हैं ना। तो फिफ्टी परसेंट जो है ये इंदिरा साहनी केस में सुप्रीम कोर्ट में बेसिकली जो है इनका कैप लगा दिया कि इससे ज़्यादा जो है ये नहीं मिलना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा जो क्रीमी लेयर जो थे ओबीसी में कि भाई जो बैकवर्ड क्लास में भी हैं लेकिन जिनके पास मतलब एक प्रकार से उनके माता पिता कुछ गवर्नमेंट जॉब में है, या क्रीमी लेयर मतलब जो ऊपर के लेयर आ गए, मतलब उनके पास पैसे ठीक ठाक हैं, ठीक है, जो अपने बच्चों को पढ़ा लिखा सकते हैं, जॉब जॉब की अपॉर्चुनिटी दे सकते हैं, तो उनको इनको एक्सक्लूड किया जाए, ठीक है। मोटा मोटी एक ऐसा नियम ना हो कि भाई एक परिवार को मिल रहा है तो उसके जो भी एक प्रकार से वो होंगे, जो भी मतलब उनको भी मिलता जाए। तो ओबीसी ध्यान रखिएगा कि इसमें बैकवर्ड बैकवर्ड क्लास में से एक्सक्लूड किया गया है, एससी एसटी में से एक्सक्लूड नहीं किया गया है, ऐसा कुछ आप ध्यान रख सकते हैं, ठीक है। अब आइए अब आइए बेसिकली जो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी को जो आरक्षण मिला है उसमें कुछ ऐसी बात नहीं है, कुछ पैरामीटर्स तय किए गए हैं कि भाई पूरा का पूरा एक प्रकार से जो फैमिली है, ठीक है, जो फैमिली है उसका ग्रॉस इनकम जो है वो आठ लाख से कम होना चाहिए, ठीक है। तो परिवार मान लीजिए आपके दो माता पिता दोनों कमाते हैं तो उनका जो एक प्रकार से जो टोटल इनकम है वो आठ लाख से सालाना कम होनी चाहिए, पहला ये ग्राउंड है। और यहाँ पे देखिए और है, ठीक है, मतलब इसमें से कोई भी आप एक फुलफिल अगर कर देते हैं, मतलब आठ लाख से ज़्यादा अगर आपका है तो आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में नहीं आएंगे। इसके अलावा जो गांव का एक प्रकार से जो ज़मीन है, एग्रीकल्चर लैंड जो है, खेती के लिए जो ज़मीन है वो पाँच एकड़ से जो है वो कम होना चाहिए, ठीक है। तो पाँच एकड़ से जो है वो खेती की ज़मीन कम होनी चाहिए। और जो शहर में मान लीजिए आपका शहर में मकान है या टाउन में मकान है तो वो थाउजेंड स्क्वायर फीट से कम होना चाहिए। ये तीनों कैटेगरी आपका कम होनी चाहिए, तभी जो है बेसिकली आपको ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में आप फॉल करेंगे, ठीक है। तो आपको ये टॉपिक जो है ये चूंकि मैं बहुत ज़्यादा इसमें डिटेल में बताने की इंटरेस्ट नहीं रखता हूँ, तो आपको बस इतना पता होना चाहिए कि भाई one hundred third constitutional amendment act के तहत जो है इसको इंट्रोड्यूस किया गया था और आर्टिकल 15, आर्टिकल 15 में एक प्रकार से बदलाव किया गया था, आर्टिकल 15 में एक प्रकार से बदलाव किया गया था और आर्टिकल 15 क्लॉज 6 और आर्टिकल 16 क्लॉज 6 इसको एक प्रकार से इंक्लूड किया गया था, इसको एक प्रकार से इंक्लूड किया गया था to provide reservation to EWS among non NBC non SC ST section of population, ठीक है। तो इस प्रकार से आर्टिकल 15 में अमेंडमेंट करके इसको इंक्लूड किया गया और ऐसा सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है कि भाई ये आर्टिकल 14 को एक प्रकार से वायलेट नहीं करता है या किसी बेसिक स्ट्रक्चर को ये वायलेट नहीं करता है। तो I hope जो है आपको ये समझ में आ गया होगा कि बेसिकली इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन का क्या मुद्दा था, ठीक। Next is uniform civil code. अब ये यूनिफॉर्म सिविल कोड जो है ये बार बार ये भी टॉपिक जो है न्यूज में रहता है, हमेशा न्यूज में रहता है। हर साल जो है आप न्यूज देखते होंगे भाई यूनिफॉर्म सिविल कोड को लागू किया जाना चाहिए या यूनिफॉर्म सिविल कोड को लागू नहीं किया जाना चाहिए, क्या करना चाहिए, कुछ तो हो। अच्छा, इसको एक बात और ध्यान रखिएगा कि ये एस आर सिन्हो थे, एस आर सिन्हो, इनका नाम ध्यान रखिएगा कि S R Sinha commission, Sinha commission बस आप याद रखिएगा, इन्हीं का रिकमेंडेशन था कि भाई इनको ईडब्ल्यूएस कैटेगरी को मिलना चाहिए। कोई भी कमीशन जो होती है, गवर्नमेंट जो है टाइम टाइम पर अपनी कमेटी या कमीशन बैठाती है कि भाई जो स्टडी करे, ठीक से इवेलुएट करे, देखे इसका क्या इफेक्ट होगा। यहाँ पे एस आर सिन्हो कमीशन का नाम आप याद रखिएगा, सिन्हो कमीशन, इसने रिपोर्ट सबमिट किया दो हज़ार दस में, जिसके बेसिस पे ये मिला है, ठीक है। ये मतलब इंट्रोड्यूस किया गया EWS reservation. Next uniform civil code के बारे में हम लोग बात कर रहे थे, तो ये जो है 2020 में इंट्रोड्यूस, मतलब प्राइवेट बिल है, ये भी बिल है, कुछ ऐसा एक्ट वैक्ट नहीं बना है। बेसिकली इसकी बात चलती रहती है, जैसा कि मैंने बोला कि यूनिफॉर्म सिविल कोड लाया जाना चाहिए या नहीं लाया जाना चाहिए, क्या किया जाना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले काफ़ी लोगों को आप लोगों में से डाउट होगा कि भाई यूनिफॉर्म सिविल कोड ये होता क्या है, ऐसा आप लोगों में से काफ़ी लोगों को डाउट होगा, ठीक है। अब ऐसे यूनिफॉर्म सिविल कोड है, ये टर्मिनोलॉजी आप समझिए कि भाई कोई भी लॉ है, कोई भी लॉ है वो सभी के ऊपर बराबर होना चाहिए, समझ रहे हैं ना। तो जैसे कुछ लॉ जो होते हैं जो सभी के ऊपर बराबर होते हैं उनको पब्लिक लॉ कहते हैं। वो क्या कहते हैं? पब्लिक लॉ। मान लीजिए आपने क्राइम कमिट किया, चाहे मैंने क्राइम कमिट किया, समझ रहे हैं ना, आप किसी और रिलीजन से हो, आप किसी और कास्ट से हो, चाहे कुछ भी हो, और <clears throat> मैंने क्राइम कमिट किया, मैं भी चाहे किसी और रिलीजन से हूँ, किसी कास्ट से हूँ, किसी भी किसी भी बैकग्राउंड से हूँ, दोनों को सजा एक ही मिलेगी। अगर मैंने चोरी की, आपने चोरी की या मैंने कुछ किया, तो बेसिकली वो सजा जो है बेसिकली एक ही मिलेगी, सभी के लिए एक समान सजा रखी गई है, ठीक है। तो ये जो है एक प्रकार से आर्टिकल 14 भी जो है कहता है equality before law, equal protection of law, ठीक है। तो ये पब्लिक लॉ कहते हैं इसको, पब्लिक लॉ जो कि सभी लोगों के ऊपर समान रूप से जो है वो लगती है, ठीक है। सिमिलरली ऐसे कुछ लॉ होते हैं जिनको पर्सनल लॉ कहते हैं, समझिए इस बात को। कुछ लॉ होते हैं जिनको पर्सनल लॉ कहते हैं। अब पर्सनल लॉ में कौन कौन से लॉ आ गए? पर्सनल लॉ में जैसे आपका कुछ मैरिज से संबंधी, कुछ डाइवोर्स से संबंधी, समझ रहे हैं ना, कुछ मैरिज, कुछ डाइवोर्स, या कुछ आपका जैसे रिलीजन कस्टम, जो आपका रिलीजियस कस्टम जो कहता है, जैसे मैं आपको बता दूं, जैसे मैरिज हो गया, शादियां हो गई, ठीक है। अब जैसे कोई हिंदू होता है, उसके शादी का बेसिकली जो एक प्रकार से जो रीति होती है, जो विधि होती है, एक प्रकार से मुस्लिम से अलग होती है, उस पर क्रिश्चियन से अलग होती है, पारसी की अलग होती है। तो बेसिकली सबकी जो है अपनी अपनी, सिखिज्म में थोड़ा अलग होता है, ठीक है। तो सिखिज्म, जैनिज्म को बेसिकली हिंदू में एक प्रकार से इंक्लूड किया गया है हिंदू कोड बिल के तहत। तो मैरिज, मैरिज का जो है सबका अपना अपना अलग प्रोसीजर है, ठीक है। इसके अलावा एडॉप्शन का, चाहे डाइवोर्स का, डाइवोर्स का लेके बेसिकली ट्रिपल तलाक वाला जो इशू है ये काफी ज्यादा हाईलाइट में आया था। लेकिन सबका एक प्रकार से अलग अलग जो है सारे रिलीजन में कि भाई अलग अलग कल्चर है कि डाइवोर्स ले सकते हैं, किस बैकग्राउंड में ले सकते हैं। और मेंटेनेंस का मतलब एक बार अगर डाइवोर्स हो जाता है तो भाई पति जो है क्या पैसे देगा, ये कौन तय करेगा। तो उनके कुछ कस्टम्स लॉ चलते रहते थे पुराने कि भाई जो कस्टम लॉ है उनका, ठीक है, जो कस्टम उनका लॉ है उसके बेसिस पे कुछ अभी भी कोर्ट्स जो है जिसके बेसिस पे ये डिसाइड होता है, ठीक है। तो जैसे रिलीजियस बिलीफ, ये कस्टम लॉ और रिलीजियस बिलीफ जो है इसके बेसिस पे जो है इनके अपने कंडक्ट होते हैं, ठीक है। तो उनको पर्सनल लॉ कहते हैं। मतलब कहने का ये मतलब है कि इन सभी क्षेत्रों में जो पर्सनल लॉ है, इन सभी क्षेत्रों में भारत के सभी नागरिक, चाहे अलग-अलग रिलीजन, जो अलग-अलग रिलीजन से बिलोंग करते हैं, अलग-अलग उससे करते हैं, तो उन पे सभी रूप से जो है सभी की इक्वल नहीं है, सबके अलग-अलग एक प्रकार से हैं, ठीक है। तो ये पर्सनल लॉ जो है, चूंकि इसमें यूनिफॉर्म सिविल कोड यही कहता है कि जो पर्सनल लॉ है इसको एक प्रकार से जो है हटा दिया जाए, एक कॉमन लॉ होना चाहिए कि अगर डाइवोर्स होगा तो भाई किस बैकग्राउंड पे होगा, क्या मेंटेनेंस मिलेगा पत्नी को या पति को, ऐसा कुछ, समझ रहे हैं ना, बच्चों की क्या राइट्स होंगे, चाहे मैरिज के तोड़ने के क्या बैकग्राउंड से कोई तलाक लेना चाहता है तो किस बेसिस पे ले सकता है, समझ रहे हैं ना, एडल्ट्री के बेसिस पे ले सकता है, नहीं ले सकता है, मतलब पति का कहीं और संबंध है या पत्नी का कहीं और संबंध है उस बेसिस पे ले सकता है, नहीं ले सकता है। तो सभी एक यूनिफॉर्म जो है सभी के लिए होना चाहिए, अलग अलग रिलीजन के लिए अलग अलग नहीं होना चाहिए। मोटा मोटी मैं कहूँ कि पर्सनल लॉ का मतलब ये हुआ कि मतलब सबके अब मतलब यूनिफॉर्म सिविल कोड का मतलब ये हुआ कि सभी रिलीजन के जो भी ये मैरिज, एडॉप्शन, डाइवोर्स, मेंटेनेंस इस तरह के संबंधित जो भी लॉ हो वो सभी रिलीजन के लिए बराबर हों, ठीक है। अब जैसे कॉन्स्टिट्यूशन में।
यूनिफॉर्म सिविल कोड को एक प्रकार से आर्टिकल 44 में इंक्लूड किया गया है, आर्टिकल 44 में, ठीक है। Article 44 basically directive principle of state policy आता है, इसको हिंदी में राज्य के नीति निर्देशक ऐसे कुछ कहते हैं। तो उसमें बेसिकली इसको जो है जो है फंडामेंटल एक प्रकार से राइट या फंडामेंटल उसमें नहीं इंक्लूड किया गया, इसलिए नहीं किया गया क्योंकि जो गवर्नमेंट है वो जानती, मतलब सॉरी जो कॉन्स्टिट्यूशनल जो फोर फादर्स थे जिन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन बनाया था, वो इस बात को जानते थे कि भाई भारत में जितने लोग रहते हैं सबके अपने अपने बिलीफ्स हैं, सबके अपने अपने बिलीफ्स हैं और सबके अपने जो हैं कस्टम्स हैं, अपनी रीति है, उनकी रीति रिवाज उनके हैं। वो बिल्कुल से चेंज करना या बिल्कुल से उनसे कह देना कि भाई आप ऐसे करो, तो हो सकता है वो उस टाइम के गवर्नमेंट पे ही अंदेश संदेश अथी करती कि मतलब अपने उस टाइम के गवर्नमेंट पे ही जो है वो संदेह करती, ठीक है। तो आपको समझ में आ रहा होगा कि भाई इसको जो है बिल्कुल ऐसे नहीं कर सकते, धीरे धीरे समाज में परिवर्तन आएगा और इक्वालिटी के बेसिस पे जो है यूनिफॉर्म सिविल कोड को जो है वो लागू किया जाएगा। तो यूनिफॉर्म सिविल कोड का मतलब सबसे पहले आपको समझा दिया कि भाई directive principle of state policy जो कि नॉन जस्टिसेबल एक प्रकार से है, समझ रहे हैं ना, इसको basically non justiciable non enforceable एक तरीके से है। तो इसको जो है लाने की जिम्मेदारी जो है स्टेट के ऊपर दी, अगर सही समय जब भी आए, लेकिन फोर्सफुली नहीं लाया जा सकता है, सिंपल सी बात है, ठीक है। अब समझिए इस बात को कि जैसे हिंदू एक प्रकार से जो भी लॉ है, ठीक है, उनको क्वालिफाई किया गया, जो हिंदू से रिलेटेड लॉ है उनको क्वालिफाई किया गया, Hindu succession act, Hindu minority and guardianship act, Hindu adoption act, तो इसको बेसिकली चार बिल्स को क्वालिफाई करके हिंदू पर्सनल लॉ बना, ठीक है। अब इसी लॉ के तहत जो है, इसी लॉ के तहत जो है किसी भी प्रकार की बेसिकली हिंदू की, हिंदू के जो पर्सनल लॉ होंगे वो इसी से डील होंगे, समझ रहे हैं ना। सिमिलरली जो मुस्लिम्स के लिए है उनके लिए मुस्लिम का पर्सनल लॉ है, क्रिश्चियंस के लिए अपना डाइवोर्स और मैरिज एक प्रकार से है, और कुछ जो है स्पेशल मैरिज एक्ट है, स्पेशल मैरिज एक्ट उनके लिए लाया गया है। मान लीजिए कोई हिंदू जो है वो मुस्लिम से विवाह करता है या किसी दो रिलीजन के बीच में जो व्यक्ति हैं वो आपस में विवाह करते हैं, तो उनको स्पेशल मैरिज एक्ट के तहत जो है वो कवर किया गया है। तो समझ रहे हैं यहाँ पे चूंकि अलग अलग एक प्रकार से जो इनके पर्सनल लॉ है, Hindu personal law, Muslim personal law, Christian marriage and divorce, इसके अलावा स्पेशल मैरिज एक्ट, तो इसी सबको जो है एक प्रकार से यूनिफाई करके इनके पर्सनल लॉ को यूनिफॉर्म सिविल कोड लाने की एक प्रकार से कोशिश जो है वो की जा रही है, या हो सकता है भविष्य में लाया जाए, ठीक है। तो एक कॉमन लॉ जो है, लेकिन <clears throat> इस पे जो है कुछ विद्वान जो हैं बेसिकली जो भी समझते हैं समाज को, समाज की व्यवस्था को, कॉन्स्टिट्यूशन को, उनका यह कहना है कि यूनिफॉर्म लॉ की जगह जो है कॉमन लॉ सही रहेगा, यूनिफॉर्म लॉ की जगह पे कॉमन लॉ ला जाना सही है। मतलब इतने ज्यादा आप रिस्ट्रिक्शन के साथ कि भाई एक हिंदू जैसे विवाह करता है, एक हिंदू जैसे डाइवोर्स करता है, वैसे ही एक मुस्लिम ना करे, वैसे ही क्रिश्चियन ना करे, इतना ज्यादा रिस्ट्रिक्शन लाने की नहीं आवश्यकता, थोड़ा रेगुलेशन करने की आवश्यकता है कि भाई डाइवोर्स किस बैकग्राउंड पे हो सकता है, या जो शादी है उसको रजिस्टर किस प्रकार से कराना है, भले अपने रीति रिवाज से करे, अपने विधि विधान से करे, समझ रहे हैं ना। तो एक कॉमन लॉ लाए, और ऐसा आप देखेंगे कि हिंदू कम्युनिटी में भी जो है नॉर्थ में चले जाएं, साउथ में चले जाएं, ईस्ट में चले जाएं, वेस्ट में चले जाएं, हर जगह मैरिज का या डाइवोर्स का या मेंटेनेंस का जो है अलग अलग प्रकार से प्रोविजन है। तो उसको एक प्रकार से पहले हिंदू रिलीजन में ही तो आपस में एक प्रकार से कॉमन लॉ लाएं, हिंदू रिलीजन के अंदर या मुस्लिम रिलीजन के अंदर, तो इस प्रकार से जो है आपको समझना चाहिए कि भाई ये यूनिफॉर्म सिविल कोड का ये पर्पज क्या है, ठीक है। और आपको ये नहीं बोलना है कि आर्टिकल 44 कि भाई इसमें प्रोविजन है कि भाई uniform civil code state should ensure, तो स्टेट शुड इंश्योर कि भाई जो यूनिफॉर्म सिविल कोड है, state shall endeavour to secure for citizen uniform civil code throughout the country, ठीक है। तो ये बेसिकली आप, आप आपके डायरेक्टिव प्रिंसिपल में है। तो आपसे एग्जाम में पूछ दे कि भाई कहाँ पे ये सब प्रोविजन दिया हुआ है कि भाई स्टेट को सिक्योर करना चाहिए, तो वो article 44 directive principle of state policy. बाकी अपना आर्टिकल 14 है ही, जो कि equality before law, equal protection of law की बात करता है। अगर वैसी स्थिति आएगी तो उसमें भी इंक्लूड किया जाएगा, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया कि मोटा मोटी ये क्या है। बाकी अभी भी एक कुछ ऐसे स्टेट्स हैं, जैसे गोवा है, तो गोवा में चूंकि वहाँ पे पोर्तुगीज का शासन था, तो उस टाइम पोर्तुगीज सिविल कोड जो आज़ादी से पहले पोर्तुगीज सिविल कोड 1939 में लॉन्च किए थे, मतलब क्या कहते हैं एक्ट आया था, तो वो सिविल कोड जो एक प्रकार से जो उनका एक प्रकार से था कि भाई अभी भी जो है वहाँ पे यूनिफॉर्म सिविल कोड है, मतलब गोवा में एक प्रकार से बिल्कुल हंड्रेड परसेंट नहीं है, उसमें कुछ ढेर सारी कमियां हैं, ढेर सारी कमियां, फिर भी गोवा एकमात्र एक ऐसा स्टेट है जिसे आप पूछा जाए कि भाई कौन सा स्टेट है, तो गोवा एकमात्र ऐसा स्टेट है जहाँ पे यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू है, लेकिन इसमें ढेर सारी कमियां हैं। इसमें भी जो मेन कम्युनिटी है, मतलब जो पुरुष वर्ग है, जो वुमेन कम्युनिटी है, उनमें किसी प्रकार का जो है अंतर है, दोनों में भेदभाव है कि भाई अगर मेन एडल्ट्री मतलब मेन जो है किसी और के साथ संबंध रखते हुए पकड़ा जाता है, उसके लिए कुछ अलग इनके लिए व्यवस्था है, और कुछ वुमेन अगर रखी जाती है तो तुरंत तलाक दिया जा सकता है। तो वुमेन को वहाँ पे भी जो है डिस्क्रिमिनेट किया जाता है। तो बेसिकली जो है इसमें कमियाँ हैं, और जो है अभी फिलहाल ये काफ़ी पुराना लॉ है, लगभग सौ साल हो गए हैं, तो अपने को जो है नया लॉ की आवश्यकता है, ठीक है। नेक्स्ट इज, जैसा कि मैंने बताया कि भाई जो ये भी जो भी ये लॉ है, ये जो वल्नरेबल सेक्शन है, जैसे कि वुमेन्स हैं, ठीक है, या जो भी इस कैटेगरी में आ जाते हैं, उनके लिए बेसिकली जो है ये पर्सनल लॉ जो भी हो जाते हैं, जो कस्टम्स के थ्रू हजारों साल पुराने हैं, सैकड़ों साल पुराने हैं, वो जो है एक प्रकार से समस्या पैदा कर देते हैं। जैसे ट्रिपल तलाक वाला इशू जो है काफ़ी इसमें वो आया था कि भाई कोई भी जो है तीन बार तलाक बोल के क्या इस प्रकार से तलाक ले सकता है क्या, तो इस प्रकार से जो है ये हॉट डिबेट हो जाते हैं, और उनके कस्टम्स, उनके बिलीफ्स जो है, उनके विश्वास जो है वो भी बीच में आ जाते हैं। तो ढेर सारी जो है समस्याएं, क्या क्या सही है क्या गलत है, तो ये सभी जो है काफ़ी मतलब ठीक से स्टडी, काफ़ी इसको ठीक से स्टडी करना पड़ेगा कि भाई यूनिफॉर्म सिविल कोड कब लाया जाए, क्या ग्राउंड्स होने चाहिए, किस हद तक लाया जाए, कितना रिस्ट्रिक्शन होना चाहिए। तो ये सभी चीज़ें जो है एक प्रकार से बहुत बड़ी बातें हैं। तो देखिए क्या होता है। तो नेक्स्ट टॉपिक हम लोग <clears throat> डिस्कस करते हैं। अब शॉर्ट न्यूज, शॉर्ट न्यूज जो है इसमें हम लोग देखते हैं क्या है। तो right to vote for under trial. Under trial मतलब वो होते हैं जिनको एक प्रकार से जो है मुकदमा चल रहा होता है, मतलब किसी ने कुछ क्राइम कमिट किया है, अभी वो कन्विक्ट नहीं हुए, मतलब अभी दोषी नहीं पाए गए हैं। जैसा कि आप लोग पिक्चर्स में देखते होंगे, टीवी सीरीज में देखते होंगे कि भाई कोई दोषी कोई क्राइम कमिट करता है तो उसके ऊपर एक प्रकार से जो है इन्वेस्टिगेशन चलता है, जब तक दोषी नहीं पाया जाता है उसको नहीं कह सकते कि आप वो क्रिमिनल है। फिलहाल वो जो है एक प्रकार से जो है अंडर ट्रायल है, ठीक है।
तो भाई ऐसा कुछ कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोविजन है, कॉन्स्टिट्यूशन में से सेक्शन 65, ये क्लॉज सेक्शन 62 क्लॉज 5, तो सेक्शन 62 क्लॉज 5 ROPA representation of people act 1951, तो इसके अंदर प्रोविजन यही है कि भाई जो <clears throat> अंडर ट्रायल है, मतलब एक प्रकार से अभी दोषी नहीं पाया गया लेकिन जेल में बंद है या ऐसा कुछ है, तो वो जो है वोट नहीं दे सकता, वोट नहीं दे सकता, ठीक है। लेकिन लेकिन एक फनी जो फनी फैक्ट ये है कि भाई चुनाव लड़ सकता है, ठीक है। तो कैन कॉन्टेस्ट, आपको ये पता होना चाहिए, कैन कॉन्टेस्ट इलेक्शन या कैन, हाँ तो कैन कॉन्टेस्ट इलेक्शन, तो जो है चुनाव जो है वो लड़ सकता है लेकिन वोट नहीं कर सकता, ठीक है। ये एक बहुत ही फनी फैक्ट है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि एक सेक्शन 8 भी है, इसी में जो सेक्शन 8 है, सेक्शन 8 रोपा का, रोपा 1951 का जो सेक्शन 8 है, ये बताता है कि भाई कौन कौन चुनाव लड़ सकता है या कौन कौन चुनाव नहीं लड़ सकता। ये चुनाव लड़ने के बारे में है और ये सेक्शन 62 जो है ये वो है वोट देने के बारे में, कौन वोट दे सकता है या कौन वोट नहीं दे सकता। तो कौन वोट नहीं दे सकता उसके बारे में मैंने आपको बताया, कोई अगर किसी प्रकार से अगर प्रिजन में बंद है, ठीक है, तो कोई प्रिजन में अगर बंद है तो वो बेसिकली नहीं दे सकता है, अंडर ट्रायल है तब भी नहीं दे सकता है। लेकिन प्रिवेंटिव डिटेंशन के केस में, प्रिवेंटिव डिटेंशन एक बार मैंने आपको बताया था कि भाई किसी ने अगर कुछ क्राइम नहीं कमिट किया है, क्राइम कमिट किया फिर तो एक प्रकार से प्यूनिटिव डिटेंशन हो जाएगा भाई, उसके बाद जो है आपने कुछ चोरी किया तो आपको पकड़ा जाएगा, तो वो अब बेसिकली जो है प्यूनिटिव डिटेंशन हो गया। प्रिवेंटिव मतलब कुछ कर सकते हैं आप, जाके कुछ हल्ला मतलब ऐसा कुछ दंगा कर सकते हैं या कुछ गलत काम कर सकते हैं, चाहे अन, अन, अनलॉफुल एक्टिविटी कर सकते हैं, तो उसके लिए आपका प्रिवेंटिव डिटेंशन होता है। तो प्रिवेंटिव डिटेंशन में जो भी बंद होते हैं वो दे सकते हैं, कैन वोट ये दे सकते हैं, इनको छूट मिली है। बाकी अंडर ट्रायल हो चाहे प्रिजन में बंद हो वो वोट नहीं दे सकते हैं। लेकिन सेक्शन 8 जो है ये उसके लिए है, सेक्शन 8 जो है ये उसके लिए है जो इलेक्शन कॉन्टेस्ट करना चाहते हैं, मतलब इलेक्शन लड़ना चाहते हैं, मतलब उम्मीदवार बनना चाहते हैं, एमएलए हो चाहे एमपी उसके उम्मीदवार बनना चाहते हैं, तो अंडर ट्रायल लोग जो है वो कॉन्टेस्ट कर सकते हैं, उसके लिए ये प्रोविजन है, ठीक है। कौन नहीं कर सकता है, मान लीजिए कोई prevention of corruption act, prevention of corruption act या प्रिवेंशन ऑफ टेररिज्म एक्ट, तो करप्शन के क्षेत्र में अगर कोई जेल चला गया है, ठीक है, तो छः साल बाद तक जो है वो निकलने के छः साल बाद तक, निकलने के छः साल बाद तक जो है वो नहीं लड़ सकता चुनाव। इसके अलावा प्रिवेंशन ऑफ टेररिज्म एक्ट है। इसके अलावा आपने ये जानता, आप जानते हैं कि कोई दो साल भी कन्विक्ट हुआ है, मतलब आपको <clears throat> कोर्ट के द्वारा दो साल की सजा मिल गई है, ठीक है, उसको उसमें भी बेसिकली यही है कि आपको छूटने के बाद जो है आप छः साल बाद, छः साल बाद तक जो है आप चुनाव नहीं लड़ सकते हैं। तो इस प्रकार कुछ प्रोविजन है। तो सेक्शन 8 रोपा 1951 में प्रोविजन है कि भाई आप जो है चुनाव जो है लड़ सकते हैं या नहीं लड़ सकते हैं, और इसमें जो है कि भाई आप जो है वोट दे सकते हैं नहीं दे सकते हैं। लेकिन एनसीआरबी का डाटा कहीं देखिए कि साढ़े पाँच लाख लोग जो है वो प्रिजन में, तो प्रिजन में जो है एनसीआरबी जो है प्रिजन स्टेटिस्टिक्स रिपोर्ट देती है, मैंने आपको बताया था एक बार कि प्रिजन स्टेटिस्टिक्स रिपोर्ट देती है, इसके अलावा रोड एक्सीडेंट वाला रिपोर्ट देती है, इसके अलावा आपका सुसाइड रिपोर्ट देती है। तो एनसीआरबी के डाटा काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। तो सोचिए साढ़े पाँच लाख लोग ऐसे हैं जिनको अभी प्रकार से दोषी नहीं पाया गया है, दोषी नहीं, कन्विक्टेड नहीं है, इसके बावजूद जो है वो जेल में बंद हैं। तो ये जेल के ऊपर कितना बड़ा बर्डन है, एक प्रकार से जेल के ऊपर बर्डन है। वहाँ पे एक प्रकार से जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, समझ रहे हैं ना, क्राउडेड जेल्स हैं, उस पर क्राइम कमिट हो सकते हैं, आपस में उसे मर्डर कर सकते हैं, ढेर सारी समस्याएं हैं।
Next is initiatives launched under court project, ठीक है। तो इनिशिएटिव्स लॉन्च, तो ये वाला टॉपिक यही था कि भाई अंडर ट्रायल को वोट दिया जाना चाहिए नहीं दिया जाना चाहिए, ठीक है, राइट्स दिए जाना चाहिए नहीं, नहीं या नहीं दिए जाना चाहिए, इसके रिलेटेड था, ठीक है। Next is initiatives launched under e court project. तो ई कोर्ट वाला जो है ये टॉपिक जो है ये न्यूज में रहता ही है, ई कोर्ट वाला, ठीक है, कि बेसिकली जो है जितने भी कोर्ट्स हैं उनको एक प्रकार से इलेक्ट्रॉनिकली इलेक्ट्रॉनिक्स के साथ एक प्रकार से जो है इंटरनेट के साथ जोड़ के लाइव स्ट्रीमिंग की जाती है, या जो भी वहाँ प्रोसीडिंग्स चलती हैं उनको एक प्रकार से जो है लाइव किया जाता है या इंटरनेट पे डाला जाता है, या उनके अपने ऐप्स होंगे या वेबसाइट होगा। आ, मतलब यूट्यूब पे जो है एक प्रकार से जैसे राज्यसभा लोकसभा टीवी का स्ट्रीमिंग होता है वैसे यूट्यूब पे स्ट्रीमिंग होता है। तो जैसे ये जितने भी प्रोजेक्ट्स एक प्रकार से हैं ये ई कोर्ट वाले, इसके फायदे क्या हैं? तो बोला है वर्चुअल जस्टिस क्लॉक, मतलब जो भी एक प्रकार से कोर्ट है, कोर्ट के पास स्टेटिक्स आएगा, कोर्ट के पास स्टेटिक्स आएगा भाई, मतलब अरे <clears throat> ये ई कोर्ट वाला प्रोजेक्ट एक प्रकार से लॉन्च किया जाए तो कोर्ट के पास एक कंप्यूटर सिस्टम होगा, उसके पास स्टेटिक्स रहेगा भाई कितने केस आ रहे हैं, कितने केस डिस्पोज हो रहे हैं, कितने केस पेंडेंसी हैं, और बाकी जो हिरार्की है सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और नीचे जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट एक प्रकार से कह लीजिए, तो ये एक प्रकार से जो हिरार्की है सुप्रीम कोर्ट जो है वो नीचे वाले कोर्ट्स पे भी एक प्रकार जो है निगरानी रख सकती है, या हाई कोर्ट जो है जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो कोर्ट्स हैं उन पे निगरानी रख सकती है। तो ये सभी पॉइंट्स आपको ध्यान रखने चाहिए कि ये एक प्रकार से जो है चेक करते रहेगी भाई कितनी पेंडेंसी है, कितना कोर्स, कितने केस जो है वो सॉल्व हो रहे हैं। इसके अलावा जस्ट I S mobile app, तो एक मोबाइल ऐप भी जो है ये effective court and case management के लिए और जो भी पेंडेंसी है और डिस्पोजल ऑफ केस इस पर नजर रखने के लिए, तो मोबाइल ऐप भी अपना एक प्रकार से गोस्ट जो जितने भी कोर्ट हैं, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, उनका एक, उनके लिए एक बेसिकली मोबाइल ऐप भी है। और एक डिजिटल कोर्ट, डिजिटल कोर्ट क्या है, initiative to make court record available to जज। तो जो भी रिकॉर्डिंग होती है, जो प्रोसीडिंग्स होती हैं, उसका रिकॉर्ड्स जो हैं और जो भी केस से रिलेटेड रिकॉर्ड्स होंगे वो जज के पास रहेंगे, ताकि जो है पेपरलेस किया जाए, समझ रहे हैं ना, क्योंकि समझ सकते हैं डेली बेसिस पे हजारों केस ऐसे फाइल होते हैं, उन पे जजमेंट आता है, उन पर उनकी प्रोसीडिंग्स चलती है, तो कितने सारे कागज एक प्रकार से पेपर जो है, पेपर इसका नुकसान होता है, समझ रहे हैं ना। तो इसके लिए बेसिकली जो है इलेक्ट्रॉनिक्स माध्यम के जो है उसको उसको स्टोर किया जाए कंप्यूटर में, तो उससे क्या होगा, पेपरलेस कोड जो है वो बनेगा, ठीक है। Next is S three was website. तो एक वेबसाइट जो है to generate, configure, deploy and manage websites for publishing specified information service district registry, ठीक है। तो बेसिकली जो है to generate, configure, deploy and manage websites, तो कोर्ट से रिलेटेड जो भी लाइव स्ट्रीमिंग चल रही है उनके केसेज को बेसिकली जो है स्टोर किया जा रहा है, उससे रिलेटेड जो है ये वेबसाइट है एस थ्री वॉस वेबसाइट, ठीक है। नेक्स्ट इज बेनिफिट्स, इसके बेनिफिट्स क्या होने वाले हैं, तो बेनिफिट्स इसके यही होने वाले, make functioning of court accountable and transparent. इससे क्या होगा भाई, जो भी कोर्ट में केसेस चल रहे हैं या कुछ भी ऐसे चल चल रही है जैसे कि हम लोग लोकसभा राज्यसभा के स्ट्रीमिंग देखते हैं तो हम लोग देखते हैं हम लोग जिनको चुनते हैं वो किस प्रकार से काम कर रहे हैं। सिमिलरली जुडिशरी है, judiciary, legislative, executive and judiciary, एक प्रकार से ये तीन स्तंभ माने जाते हैं अपने संविधान में, ठीक है। तो जुडिशरी पे भी अपने को जो है देखते रहना चाहिए। जुडिशरी भी जो है एक प्रकार से इंडिपेंडेंट नहीं है, जुडिश शेयरिंग ऑफ पावर कहते हैं ना कॉन्स्टिट्यूशन में कि आपस में तीनों पावर शेयर कर रहे हैं, तो ये भी इंडिपेंडेंट इसको पावर नहीं मिलना चाहिए कोर्ट को भी। तो हम लोग एक प्रकार से जो है निगरानी रखें, हम लोग भी देखें भाई क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। Effective management of court and cases, ठीक है। तो इससे क्या होगा, सब कुछ अगर ई कोर्ट्स के थ्रू होगा, सब कुछ सभी चीज़ें अगर एक प्रकार से जो है सही उसमें होंगी कि भाई कितने केसेज आ रहे हैं, कितने केस पेंडिंग हैं, कितने केस में अंडर ट्रायल हैं, कितने केस जो है जजमेंट आ गया है, समझ रहे हैं। तो सभी एक प्रकार से जो मैनेजमेंट सही होगा। और इसके अलावा जो जस्टिस है वो affordable, accessible and cost effective होगा, ठीक। Next is police commissionerate system, तो ये भी जो है इसमें कुछ नहीं है। जैसे जनरली जो हम लोग का एक प्रकार से आप डिस्ट्रिक्ट में देखते होंगे तो ड्यूअल सिस्टम होता है, जो कि एक प्रकार से जो अंग्रेज थे, जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी, उसी समय जो है ड्यूअल सिस्टम लाया गया था। जो ड्यूअल सिस्टम है इसमें लाया गया था, जिसमें आप देखते हैं कि डीएम होता है जो कि आईएएस होता है और एक एसपी होता है जो कि आईपीएस होता है, ठीक है। जैसे तीन ऑल इंडिया सर्विस होती है ना, आईएएस होता है, आईपीएस होता है और आईएफएस होता है। ये क्या होता है, इंडियन फॉरेस्ट सर्विस, ठीक है। तो <clears throat> ये जनरली जो होते हैं ऑल इंडिया सर्विस में होते हैं। जो डीएम होता है वो बेसिकली आईएएस होता है, एसपी, तो इसमें होता है क्या कि जो एसपी जो होता है एक प्रकार से लॉ एंड ऑर्डर देखता है और डीएम जो होता है इसके पास मजिस्ट्रियल पावर होता है, लेकिन एसपी जो होता है वो डीएम को एक प्रकार से रिपोर्ट करता है, समझ रहे हैं ना। तो इस प्रकार से जो है ये सिस्टम होता है। लेकिन कुछ ऐसे मान लीजिए सिटी हैं, कुछ ऐसे सिटी हैं जिसका एक प्रकार से रखा गया कि कम से कम वन मिलियन मतलब दस लाख पॉपुलेशन से ज़्यादा हो, या जिसके एक प्रकार से वहाँ के पॉपुलेशन को या वहाँ पर उस डिस्ट्रिक्ट को कंट्रोल करना थोड़ा मुश्किल हो ड्यू टू पॉपुलेशन, समझ रहे हैं ना, या ड्यू टू लार्ज एरिया, तो उसके लिए जो है ये कमिश्नरेट सिस्टम लाया गया था। सबसे पहले मेरे ख्याल से कलकत्ता में जो है एक प्रकार से लाया गया था। कलकत्ता के बाद जो है अलग अलग मुंबई में, फिर चेन्नई में, फिर दिल्ली में जो है नाइनटीन सेवेंटी में दिल्ली में लाया गया था। तो एक कमिश्नरेट सिस्टम यही है कि भाई एक जो पुलिस कमिश्नर टाइप का होगा व्यक्ति, जो कमिश्नर ऑफ पुलिस कमिश्नर होगा, इसकी रैंक जो होगी वो डीआईजी लेवल से ऊपर की होगी। जो डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल होता है डीआईजी से ऊपर, मतलब डीआईजी या तो आईजी, ठीक है। तो ये जो है इस लेवल का कोई व्यक्ति होगा जो कि कमिश्नर होगा, उसके पास जो है, जो मतलब एक प्रकार से जो पावर डीएम के पास होती थी ना मजिस्ट्रियल पावर, वो ट्रांसफर हो जाएगी पुलिस के पास, मतलब डीआईजी और आईजी। तो इसको जो है बेसिकली ये डायरेक्टली जो है गवर्नमेंट को, मतलब स्टेट गवर्नमेंट में जो ऊपर होंगे अधिकारी, उनको डायरेक्टली जो है रिपोर्ट करेगा, इसको डीएम को वापस रिपोर्ट करने की आवश्यकता नहीं है। तो इसके पास जो है मजिस्ट्रियल पावर आ जाएगी, डीआईजी और आईजी के पास जो है ये मजिस्ट्रियल पावर आ जाएंगे जो डीएम के पास होती हैं। बेसिकली बस यही है पुलिस कमिश्नर सिस्टम। तो ड्यूअल सिस्टम जो है उससे एक अलग जो है ये डी क्या कहते हैं पुलिस कमिश्नर सिस्टम है। और ये जो है कई सिटी में जो है यूपी में भी, आगरा, गाजियाबाद, प्रयागराज, इनको होने वाली है। ऑलरेडी लखनऊ और नोएडा में जो है और कानपुर, वाराणसी में जो है यहाँ पे ये कमिश्नरेट सिस्टम है, क्योंकि सब बड़ी सिटी है, पुरान एक प्रकार से यहाँ के पॉपुलेशन काफ़ी ज़्यादा है, समझ रहे हैं ना।
तो ये जो है सिस्टम वहाँ पे लॉन्च किया जाता है जहाँ का पॉपुलेशन ज़्यादा हो, ठीक, यहाँ पे इसे लिखा हुआ है, ठीक है, <clears throat> या कुछ रिलीजियस या कल्चरल सिग्निफिकेंस है जहाँ को जहाँ एक प्रकार से वहाँ का लॉ एंड ऑर्डर देखना है, तो वहाँ पे जो है जैसा कि मैंने बताया कमिश्नर सिस्टम के अंतर्गत जो है डीआईजी या आईजी रैंक के ऊपर के जो अधिकारी होते हैं उनको मजिस्ट्रियल पावर, जो आईएएस को पावर होते हैं वो आईपीएस को दे दी जाती हैं। सिंपल सी बात है, बाकी इसमें कुछ ज़्यादा समझाने को नहीं है, ठीक। तो आज का जो लास्ट टॉपिक है वो है रूल ऑफ लॉ इंडेक्स। तो रूल ऑफ लॉ इंडेक्स कुछ नहीं है, तो बेसिकली ये <clears throat> जो है वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट जो है ये बॉडी है, इंडिपेंडेंट बॉडी है, ऑर्गेनाइजेशन है, इसने रिलीज किया। तो मैंने जैसे जैसा कि मैं हमेशा बार बार बोलता रहता हूँ, इस तरह के जो भी इंडेक्स होते हैं, जो भी रिपोर्ट होते हैं, जो भी न्यूज में आते रहते हैं, वो आपको बिल्कुल याद होने चाहिए, ठीक है, बिल्कुल याद होने चाहिए, क्योंकि डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ देगा भाई रूल ऑफ लॉ इंडेक्स जो है ये किसने लॉन्च किया है, ठीक है, ये किसने लॉन्च किया है, तो आपको पता होना चाहिए कि ये वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट ने लॉन्च किया है। तो इसने इंडिया की रैंकिंग बताई 77, जो कि बहुत अच्छी नहीं है, आउट ऑफ 140 कंट्री। टॉप किसने किया, डेनमार्क। तो इंडिया की रैंकिंग आपको पता होना चाहिए और किसने रिलीज किया ये आपको पता होना चाहिए। और इसके बाद अलावा जो <clears throat> एक प्रकार से जो आर्टिकल 14 है, समझ रहे हैं ना कि सबको equality of law and equal protection of law, मतलब चाहे कोई भी व्यक्ति किसी भी बैकग्राउंड से, किसी भी कास्ट से, किसी भी रिलीजन से हो, सबको जो है बराबरी का लॉ जो है अधिकार होना चाहिए और लॉ के सामने सभी बराबर होना चाहिए। तो इसमें क्या क्या है कि भाई डेफिनेशन भी कैसे डिसाइड करता है वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट, मतलब किस बेसिस पे जो है रैंकिंग निर्धारित करता है, तो देखता है अकाउंटेबिलिटी। अकाउंटेबिलिटी में क्या चेक करता है कि भाई जो गवर्नमेंट है, जो गवर्नमेंट है as well private sector under law, तो जो लॉ है वो लॉ तो सभी के ऊपर एप्लीकेबल है ना, लॉ जो है वो सभी के ऊपर एप्लीकेबल है। तो <clears throat> जैसे गवर्नमेंट के ऊपर, प्राइवेट सेक्टर के ऊपर किस प्रकार से जो है वो लॉ एप्लीकेबल है। Just law, law which is clear, publicised, stable and applied evenly and ensure rights, ठीक। Open government, accessible, fair and efficient process by which law is adopted, administrated, adjusted enforce. तो भाई देखिए कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोविजन बन गया, लॉ बन जाता है, लेकिन उसका एनफोर्समेंट किस तरीके से होता है, समझ रहे ना, उस लॉ का एनफोर्समेंट हो रहा है नहीं हो रहा है, सही तरीके से हो, हो रहा है या नहीं हो रहा है, उस पर सही चीज़ मीटर करती हैं। तो इन सारी फैक्टर्स पे, अकाउंटेबिलिटी पे, just law, open government, accessible and impartial impartial justice. Law तो है लेकिन क्या एसेसिबल है या नहीं है। मान लीजिए कुछ आपके साथ कुछ गलत होता है तो आप बेसिकली पुलिस के पास जाते हैं या आप कोर्ट में जाते हैं, तो आपको जो है न्याय मिल रहा है नहीं मिल रहा है उस पर डिपेंडेंट है ना भाई। सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोविजन अगर है और रूल्स एंड रेगुलेशन है उससे क्या फ़र्क पड़ता है जब तक आपको जो है वो लॉ एसेसिबल ना हो, तो आपके पास आपको जो है न्याय मिल रहा है नहीं मिल रहा है उस पर डिपेंडेंट होता है। इन सभी फैक्टर्स को देखते हुए ये इंडेक्स निकाला जाता है वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट द्वारा, रूल ऑफ लॉ इंडेक्स। तो आप इंडेक्स का नाम याद रखिएगा और उनका जिसने रिलीज किया उसने वो याद रखिएगा और ये रैंकिंग याद रखिएगा, ठीक है। टॉप किसने किया, डेनमार्क ने। तो आज जो है ये पॉलिटी वाला जो टॉपिक था नवंबर 22 मंथ के Current Affair का, वो हम लोगों ने डिस्कस किया है। कल जो भी जो भी नेक्स्ट टॉपिक होगा आईआर होगा, उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए जो है <clears throat> आप इसको रिवाइज करते रहिए। गुड बाय एंड जय हिंद।